नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. और सुबह का समय लगभग छः बज गए हैं और मैं आ गई हूँ ऊपर कपड़े फैलाने के लिए। और कपड़े कल शाम मैंने धोए थे, जैसा आपने पिछली वीडियो में देखा था, तो रात को धोए थे क्योंकि आज अमावस थी। ये वीडियो है संडे वाले दिन का और सुबह ही मैं कहा चलो फैला देती हूँ। मौसम भी थोड़ा सा ठीक सा था, शाम के टाइम तो मौसम ख़राब हो गया था, तूफान सा, हवा भी आ गई थी। बारिश तो खैर नहीं आई थी, हल्की फुल्की एक दो बूंद सी आई थी। बाकी सुबह भी मतलब ज़्यादा तेज़ धूप नहीं थी, हल्का हल्का बादल था। मैं कहा चलो हवा भी चल रही है तो थोड़ी सी निकल जाएगी। तो सुबह ही बस सबसे पहले मेरा आज यही काम है, योग वगैरह मैंने कर ली थी, ज़्यादा नहीं करी थी, थोड़ी देर ही। तो दोनों बहनें आ गए थे ऊपर कपड़े लेके और यहाँ पे फैला रहे हैं। तो कपड़े मैंने फैला दिए हैं, अब मैं हम धोएंगे गेहूं। गेहूं कई दिन से मैं सोच रही थी धोने हैं धोने हैं। सबसे बड़ी दिक्कत क्या हुई, जो ये पाइप है हमारे पास ये अब छोटा हो गया, ये काट दिया था ना, और जो बड़े वाला है वो उधर चला गया था। तो अब गेहूं ऊपर ही धोते थे हर बार, तो अब ये जो पाइप है ऊपर नहीं जाता, तो इस वजह से थोड़ी सी दिक्कत सी थी। वैसे इसके पापा सुबह ही घूमने जा रहे थे, तो फिर मैं कहा कैसे मैं अकेली धोऊं, क्योंकि गट्टा भी लाना था ऊपर से ही गेहूं का, तो इसीलिए मैंने पहले कपड़े वगैरह फैलाए, वरना तो गेहूं मैं पहले ही धो देती अगर गट्टा नीचे होता। तो यहाँ पे फिर मैंने फोल्डिंग वगैरह तो रख लिया था, टब भी ला के रख दिया था। फिर इसके पापा घूम के आए थे, तब जाके मैं गट्टा लेके आए थे नाच का ऊपर से, तब हम दोनों धोने लगे हैं। और जो गेहूं हैं है तो वे मोटे मोटे अच्छे, लेकिन बहुत ज़्यादा मतलब उनमें जो कूड़ा सा वो नहीं होती, क्या बोलते हैं, भुरली सी, वो बहुत ज़्यादा है उसमें। तो उसी हिसाब से बस धो रहे कई कई बार करके टब में डाल के, आपको पता ही है जैसे हम धोते हैं हमेशा इसी तरीके से। तो दोनों लगे हुए हैं। और रुचि ने झाड़ू वगैरह लगा दी थी, तो रुचि अपना आरू को ले रही थी, आरू उठ गई थी शायद, मैं कहा उसे ले ले। और बस बच्चे भी अभी नहीं उठे थे, और कन्हैया भी घूम के आ गया था, फिर वो अपना योग करने लगा था। घूम के आने के बाद वो करता है एक्सरसाइज। और बस यहाँ पे लग रहे हैं दोनों, मैं भी ये भी गेहूँ धोने में एक गट्टा धो के रख दूंगी, फिर पूरा महीना उसमें आराम से निकल जाएगा। मतलब दो बार पिसवा लेती हूँ फिर मैं, ज़्यादा तो खैर मैं धोती नहीं, एक गट्टे को धो के रख देती हूँ, उसको फिर दो बार करके पिस जाता है, तो एक महीना के करीब हमारा निकल जाता है उसमें। और यहाँ पे आटा शायद आज आज का ही रह रहा था और मेरे याद नहीं रहा था ना, जैसे मैं बता रही कल धूप थी, बाद में याद आया था। तो फिर ये भी ऑफिस में काम करने लगे थे, फिर यूँ नहीं रहता कि बार बार डिस्टर्ब करो, फिर मैं कहा चलो कल सुबह करवा लूँगी। बल्कि मैं इनको कह रही थी, मैंने कहा मुझे आटा मंगाना पड़ेगा, ये कहने लगे चलो कोई बात नहीं, देख लेना जैसा भी होगा। तो बस लग रहे हैं दोनों, धो देंगे पूरा। और फोल्डिंग पे अभी नीचे ही बिछा लिया, तो इसका जब पानी नहीं चढ़ जाएगा तब फैला के आएंगे ऊपर, अभी तो इसको यहीं पे ही धो के डाल देंगे।
तो गेहूँ हमारे पूरे धुल चुके हैं अच्छी तरीके से। उसके बाद इसके पापा ने सारे पौधे भी धो दिए हैं और फिर यहाँ पे पानी भी डाल दिया था अच्छे से, गैलरी भी सारी धो दी, मैंने मार दिया है वाइपर। उसके बाद जो कूड़ा सा बाहर जैसा जाता है, जैसे भुल्ली सी थी ना इसकी नाच की या ऊपर के तूड़ से, तो वे हो रहे थे। फिर मैंने वहाँ पे भी पानी डाल के अच्छे से लगा दी झाड़ू, मगर जिससे साफ सा हो जाएगा। फिर बाहर दरवाजे के पड़े रहता है कूड़ा सा, वो भी अच्छा नहीं लगता। और यहाँ इसमें पाइप में बच्चों ने शायद बिस्किट के पैकेट डाल रखे हैं और ये निकालने में लगे हुए हैं कि अगर पाइप में फंस गए तो पानी फिर रुक जाएगा, इस वजह से। तो इसके पापा वो पाइप में से निकालने की पूरी वो सोच रहे हैं कि कैसे निकाल लूँ कैसे निकाल लूँ, कुछ ना कुछ ढूंढ रहे हैं। और क्योंकि उसमें हाथ भी नहीं जाता, वो बहुत छोटा है पाइप, इस वजह से। तो सारा काम मेरा हो गया, साफ़ सफाई मैंने कर दी, गेहूँ मैंने मतलब धो के रख दिए, मका नीचड़ जाएंगे बाद में फैला दूँगी। और अब आ गई हूँ मैं ऊपर मोंटी में। मोंटी भी मुझे काफ़ी दिन हो गए साफ़ करे हुए, तो इस वजह से ही मैंने सोचा चलो आज इसको भी कर लेती हूँ। वही होता है जब तक करते नहीं करते नहीं, और जब लगते हैं ना तो फिर तो सारी चीज़ें याद आ जाती है, फिर लगता है कि ये भी कर लो ये भी कर लो। तो आज बल्कि इसके पापा कह रहे थे कि आज सारा आज ही करेगी क्या, थोड़ा बहुत कल के लिए भी छोड़ दिया, कल कर लेना, फिर कहेगी कि कमर में दर्द हो रहा। मैं कहा फिर याद नहीं रहता आज, फिर मैं कहा चलो कर ही लूँ, साथ साथ तो हो ही जाता है, ऐसा होता है। और फिर यहाँ से जैसा गेहूं का गट्टा भी उठाया था तब मुझे ज़्यादा लगा, मैं कहा यहाँ पे लाओ अच्छे से साफ कर दूँगी, इस वजह से। तो यहाँ पे देखिए सारे बिस्तरे कंबल, और कंबल ना ये हमारे ये बाहर ही रखे हैं क्योंकि बेड में इतनी जगह नहीं जो मैं रख लूँ, कोई जगह रखने की है नहीं। सामान ना इतना बढ़ता जा रहा, कह तो रही कि जब हम गांव से आए थे ना सबसे पहले हम गए थे जैसा दिल्ली रहने के लिए, तो हम एक बैग में सामान लेके गए थे और फिर दिल्ली से यहाँ पे आए तो <laughs> एक ट्रक में लेके आए। और अब तो इतना हो रहा कि रखने की जगह भी नहीं है कहीं भी, सारा सामान बहुत ज़्यादा हो रहा। मैं इनके लिए सोच रही कि कुछ ऐसा संदूक वगैरह बनवा लूँ बिस्तरे रखने के लिए, क्योंकि बिस्तरों को तो जगह चाहिए ही, और फिर वो आ, मतलब ये बिस्तरे उसमें आराम से रखे जाएंगे। ये ही बाहर रह रहे, बाकी तो रखे हैं बेड में कहीं भी जगह नहीं है कुछ। तो एक बेड में तो Guddu के पापा का सामान ही इतना भर रहा, वो कंप्यूटर वगैरह बहुत सारे भर रहे हैं, तो वो ही उसी में ही रह रहा है। बल्कि मैं इन्हें कह रही थी, मैं कहा इसे सामान को निकाल दो, फिर मैं अपना बिस्तरे जो बाहर रखे इनको रख दूंगी। ये कह रहे थे कि नहीं उन्हें नहीं निकाल कर रखते, रखे रहने दो जैसा भी रखे, और ये इनका बिस्तरों का कुछ नहीं बिगड़ता, इन्हें तो धो के रख देंगे। और अभी तक मैंने ये कंबल इसी वजह से नहीं धोए, मैं कहा धो के रखूँगी यहाँ पे फिर धूल लग जाएगी। लेकिन फिर इसके पापा कहने लगे, तो पापा क्या, मेरी मम्मी कह रही थी कि इनको धो कर ना चुन्नी में बांध के धर देना, तो और मतलब कपड़े में किसी में फिर ये गंदे नहीं होने के। तो मैं भी सोच रही अभी थोड़ा मौसम का ऐसा ही चल रहा, कभी बादल कभी धूप, और गर्मी तो खैर बहुत ज़्यादा है, लेकिन मौसम ऐसा ही हो रहा। तो मैं सोच रही कि ठीक सा हो जाएगा तो इनको धो के ऐसा ही कपड़े में बांध कर रख दूँगी, फिर धूल मिट्टी नहीं लगेगी। तो जी खैर देखिए मोंटी हमारी बिल्कुल साफ़ होगी, ऊपर कर दिया। उसके बाद आके फिर हम नहा धो ली थी मैं भी, रुचि तो पहले ही नहा ली थी, रुचि ने नाश्ता वगैरह पहले बना लिया था और बस आके फिर मैं भी नहा ली थी। फिर हम सबने नाश्ता कर लिया और इसके पापा चाचू दोनों चले गए हैं ऑफिस। अब बस किचन का काम भी हमारा हो गया है और बस अब ये जो गेहूँ है इनका पानी जो सूख गया था तो अब दोनों बहनें फैला खाएंगी ऊपर। और ये मैं बाल्टी से फैला खाऊंगी, मतलब ले जाऊंगी ऊपर, क्योंकि परात से ले जाने में ना थोड़ी सी दिक्कत होती है। रुचि भी कहती कि बाल्टी से आराम से चले जाएंगे। मैंने दो तीन बाल्टी भर के रख ली, मैं कहा फटाफट रखे आएंगे ऊपर, पहले सारा चढ़ा लेंगे और फिर फैला देंगे। तो यहाँ पे ये दो बेडशीट मैंने रखी हुई है, देखी होगी आपने पहले भी, ये गेहूं की है। तो फिर मैं बाद में इनको धो के धर देती हूँ जब गेहूँ सूख जाते हैं। तो वो बिछा दी, अब ला के फटाफट बस डाल देंगे दोनों बहनें जितना भी नाज है सारा, और अब इसको फैला देंगे। धूप तो ज़्यादा तेज़ थी नहीं, लेकिन हवा बहुत तेज़ चल रही थी। मैं कहा चलो जितना भी कितना सूख ही जाएगा, ज़्यादा तो आज नहीं सूख पाएगा, बल्कि हवा से भी निकल जाएगी, पानी भी निकल जाएगा, तो वो ज़्यादा अच्छी बात है। तो यहाँ पे दोनों देखे लगी पड़ी हैं और बस इसको फैला देंगे। तो गेहूं फैलाने के बाद अब फिर आ गई हूँ मैं नीचे। अब जो ये है फोल्डिंग वगैरह और ये जो बेडशीट इस पर डाली थी इसको तो धोनी है, मैंने अभी थोड़ी सी रख दी, इसको ऊपर फैला खाऊंगी क्योंकि अब कपड़े नहीं धोऊंगी, जब मशीन लगाऊंगी तभी धोऊंगी। तो तब तक मैं ये ये फोल्डिंग वगैरह सारा उठा दूंगी, मशीन लगा दूंगी, क्योंकि आंटी भी अभी साफ़ सफाई करेगी। आग आई नहीं थी अभी, आज आंटी थोड़ा लेट आई थी, तो मैं कहा चलो जब तक सारा खाली कर देती हूँ अच्छी तरीके से, जिससे कि फिर बाद में क्लीनिंग अच्छे से हो जाए। और यहाँ बस फिर उसके बाद Guddu कहने लगी कि मम्मा मेरी कंघी कर दो बालों में। तो और अब है देखिए दोपहर के टाइम, यहाँ पे हम दोनों बहनों ने रेस्ट कर लिया था और अब मैं बनाने लगी हूँ खाना। दोपहर का रेस्ट क्या, मम्मी आ गई थी तब हम सुबह का काम ही कर रहे थे, तो उधर से जब नीरज भैया आए थे उनके साथ आ गई थी मम्मी, तो फिर मका उनके पास बैठे चाय वगैरह पी। और अब हो गया है दोपहर का टाइम, अब हम बनाने लगे हैं खाना। खाने में आज हम बनाएंगे तोरी की सब्जी, बल्कि मम्मी ने ही काटी थी तोरी की सब्जी, तोरी मतलब तो। और मैंने दो दिन से इसलिए नहीं बनाई थी, तोरी तो थी मेरे पास दो तीन दिन से, क्योंकि मम्मी उधर थी इस वजह से। और मेरी मम्मी को तोरी की सब्जी अच्छी लगती है और वे खाती भी है हल्का फुल्का ऐसा ही कुछ, इस वजह से फिर मैंने बना दी। तो यहाँ पे बस देखिए मैंने तड़का लगा दिया। और बल्कि Guddu बोल रही थी कि Guddu कि अभी मम्मी आप रोज़ की रोज़ तोरी और लौकी बनाने लगे हो और मूंग की दाल, और हम तो खा खा के भी बोर हो गए। ज़्यादातर मैं मम्मी की वजह से बनाती हूँ और आजकल आपको पता ही है इंदू की तबीयत भी थोड़ी सी ख़राब है इस वजह से, तो ना उसकी रुचि की तबीयत भी ख़राब है इस वजह से भी उसकी वजह से बना देती हूँ। तो यहाँ कोल्ड ड्रिंक रखी थी और दोनों बहन भाई देखे मोबाइल में लग रहे थे, कृष्णा भी आरू भी, तो मैं इनके लिए ले आई हूँ थोड़ा थोड़ा, मका चलो ये पी लेंगे। पूछ भी रहे थे कि मम्मा भूख लग रही, मका खाना तो अभी थोड़ा टाइम लगेगा तो तब तक। और ऐसी चीज़ देख के तो बच्चे कूद कर पड़ते हैं, भले ही और चीज़ खाने की दे दो ना नहीं खाते, लेकिन कोल्ड ड्रिंक चिप्स वगैरह ये सब दे दो तो फटाफट खा लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए तोरी की सब्जी हमारी बन गई थी। उसके बाद मैं काटने लगी हूँ सलाद, आटा वगैरह सब बन के तैयार हो गया था। रुचि सेकने लगी है रोटी और बस अब दोनों बहनें कर लेंगी फटाफट काम सारा और मैं दे दूँगी लगा के और वो बनाती रहेगी। सब बैठ के थे, बाहर ही बैठे थे, मैट डाल गए, तो मैं सबको लगा के दे दूँगी। बल्कि Guddu, आज Guddu का मूड ख़राब हो गया था कि मम्मी आज मैं तोरी नहीं खाती, फिर उसने करेले के साथ ही खाई थी, करेला बनाया था ना तो वो रखा था। मैं कहा बेटे दही वगैरह ले ले, ऐसा नहीं सारी चीज़ खा लेते हैं, फिर खा ली थी थोड़ी सी। तो बच्चे करते ही हैं इन चीज़ों को खाते हुए थोड़ा सा। और यहाँ बस देखिए मैं लगा रही हूँ और सबको दे दूँगी। तो खाना वाना हमारा हो गया है, फिर हम दोनों बहनों ने भी खा लिया था। लास्ट में किचन की क्लीनिंग मैंने कर दी। अब लास्ट में काम आता है बर्तनों का ही, तो बर्तन धो दूंगी सारे, मांज के रख दूंगी। रुचि लेट गई है आरू को लेके, क्योंकि आरू खाना खाते ही सोने का करती है कि मुझे सोना है, रोना शुरू कर देती है। तो फिर मैं कहा तू इसको लेके लेट जा आराम से और मैं कर लूँगी। तो यहाँ का ये बर्तन वगैरह करके किचन की क्लीनिंग करके बस फिर मैं भी करूँगी आराम थोड़ी देर दोपहर में, बच्चों को लेके भी। और थक सी भी जाते हैं सुबह से लगे लगे, अगर एक आध घंटा आराम कर लेते हैं तो फिर शाम को आराम से काम हो जाता है, वरना तो थके थके से रहते हैं अगर लेटते नहीं तो। नींद तो खैर मुझे कम ही आती है, कभी मैं सोती हूँ लेकिन लेट जाऊँ तो थकन सी दूर हो जाती है। तो जी खैर अब वीडियो का एंड करूँगी यहीं पे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।